और CBI ने ट्रेनी डॉक्टर मर्डर केस की तफ्तीश तेज कर दी है। CBI के जांच के रडार पर अस्पताल के स्टाफ के साथ ही कुछ अन्य संदिग्ध भी हैं। कोलकाता पुलिस के कथित सुस्त रवैये को लेकर भी CBI के अफसर हैरान हैं। रिपोर्ट देखिए।
कोलकाता में हुई दरिंदगी के असली गुनहगारों को पकड़ने के लिए CBI के सामने पहाड़ जैसी चुनौतियां खड़ी हो गई हैं। कोलकाता पुलिस की ढुलमुल जांच, अस्पताल में तोड़फोड़, अस्पताल के स्टाफ से पूछताछ में लापरवाही, कुछ ऐसे फैक्ट हैं जिनके पीछे छिपे सच को निकालने में CBI टीम को कड़ी मशक्कत करनी पड़ रही है।
कोलकाता के RG Kar मेडिकल कॉलेज में ट्रेनी छात्रा से बलात्कार और उसके बाद हत्या मामले को एक हफ्ता बीत गया, लेकिन पहले इस पूरे मामले की जांच कोलकाता पुलिस कर रही थी, अब CBI इस पूरे मामले को इन्वेस्टिगेट कर रही है। लेकिन सवाल ये खड़े हो रहे हैं कि एक हफ्ते बाद क्या वो साइंटिफिक एविडेंस जो कि उस सेमिनार हॉल में मौजूद है वो अभी भी सिक्योर किए गए हैं।
सूत्रों के मुताबिक दावा किया जा रहा है कि घटना के एक हफ्ते बीत जाने के बाद इसकी कड़ियों को जोड़ने में काफी मशक्कत करनी पड़ रही है। CBI के सामने कुछ ऐसे सवाल हैं जिनका जवाब ढूंढना इस केस के लिए बेहद अहम है। जैसे क्लास खत्म होने के बाद भी कैसे खुला सेमिनार रूम, सेमिनार रूम को किसने खोला और किसने बंद किया, शव को घटनास्थल पर किसने देखा और क्या किया, पीड़िता के साथ ही डॉक्टरों और स्टाफ का रिएक्शन क्या था, खबर मिलने पर अस्पताल के बड़े अफसरों ने क्या किया, पीड़िता के साथ डिनर करने वाले साथी डॉक्टर कहां थे, परिवार को सुसाइड की खबर देने का प्लान किसका था, कोलकाता पुलिस ने पहली बार रिपोर्ट लिखने में लापरवाही क्यों की, पहले ही क्यों मान लिया गया कि दरिंदगी सिर्फ एक शख्स ने की है।
CBI के सामने सबसे बड़ी चुनौती ये भी है कि स्टाफ से सच को बाहर निकालना, क्योंकि अलग अलग थ्योरी, अलग अलग बातें इस पूरे मामले में सामने आ रही हैं। सवाल ये भी खड़ा हो रहा है कि क्या अस्पताल प्रशासन कुछ छुपाने की कोशिश कर रहा है, और यही वजह है कि CBI अपने तरीके से इस पूरे मामले की जांच करती नजर आ रही है।
इस बर्बर हत्याकांड की जांच कोलकाता हाईकोर्ट ने CBI को सौंपी थी, लेकिन CBI जांच अभी ठीक से शुरू नहीं हो पाई कि अस्पताल में तोड़फोड़ और हंगामा हो गया। अब CBI एक एक कदम फूंक फूंक कर रख रही है, जिससे इस कांड के पीछे का सच निकालने में कोई कसर न छूट जाए। CBI मेडिकल कॉलेज के वर्तमान प्रिंसिपल से पूछताछ कर चुकी है, जबकि मेडिकल कॉलेज के तत्कालीन प्रिंसिपल से भी पूछताछ संभव है। पीड़िता के साथ ही डॉक्टरों के बयान भी दर्ज कर सकती है CBI. हॉस्पिटल के सीसीटीवी फुटेज की पड़ताल भी जारी है।
माना जा रहा है कि घटना पर पहुंचने वाले कोलकाता पुलिस के कर्मचारियों से भी CBI उनकी आंखों देखा हाल समझ सकती है। जानकारों का दावा है कि जिस तरह से पीड़िता के साथ हैवानियत की गई वो किसी एक अकेले शख्स के बस की बात नहीं है। फिलहाल CBI अफसर इस केस के हर एंगल और हर कनेक्शन को खंगाल कर सच को निकालने की जद्दोजहद कर रहे हैं। Bureau report, Republic Bharat.
तो एक बार फिर से आपको तस्वीरें दिखा देते हैं। Mamata Banerjee सड़कों पर उतर करके प्रदर्शन कर रही हैं, मांग कर रही हैं कि फांसी दी जाए। हालांकि वही Mamata Banerjee हैं, उन्हीं की वो पुलिस है जिन्होंने ये कहा था कि पीड़िता ने आत्महत्या कर ली है। अब वो हालांकि सड़कों पर उतर गई हैं, विरोध कर रही हैं और कह रही है कि पीड़ितों को न्याय मिले और इसी के साथ जिन्होंने अन्याय किया है उन्हें फांसी की सजा मिले। पहले ही ये पुलिस मान करके बैठ गई थी कि दरिंदगी करने वाला एक ही व्यक्ति है, जिस पर सवाल भी खड़े हुए कि आखिरकार ऐसा पहले से क्यों मान लिया गया था। लेकिन आज जब BJP उतरी हुई है, प्रदर्शन कर रही है, तो उनकी तरफ से भी इसी तरीके से प्रदर्शन किया जा रहा है। मांग की जा रही है कि जिन्होंने ये जुर्म किया है, जिसने ये जुर्म किया है, उसे फांसी की सजा दी जाए। सियासत चरम पर देखने को मिल रही है पश्चिम बंगाल में, जहां पहले 8 अगस्त को जब ये घटना घटती है तो उस वक्त झूठ बोला जाता है, परिजनों से वो कहा जाता है कि आपकी बेटी ने आत्महत्या कर ली है, उनका शव, अभया का शव तक देखने नहीं दिया जाता है। और लगातार सुर्खियों में आकर के Mamata Banerjee अलग अलग तरीके से बयान देकर के राम और वाम का नाम लेकर के चली जाती है कि जो कुछ भी हुआ अस्पताल में, जो तोड़फोड़ हुई है, उसका आरोप भी लगा जाती है कि राम और वाम की राजनीति के तहत ये सब कुछ हो रहा है और अब सड़कों पर उतर करके प्रदर्शन कर रही है। तो दूसरी तरफ भारतीय जनता पार्टी जो धरने पर बैठी हुई थी, पश्चिम बंगाल की पुलिस ने उन्हें उठा करके साइडलाइन कर दिया है, जबकि ये पहले ही ऐलान कर दिया गया था, क्योंकि कल 15 अगस्त था तो देखते हुए 16 अगस्त को तय किया गया था कि विरोध प्रदर्शन किया जाएगा। अब एक तरफ कोलकाता से ये तस्वीरें सामने आ रही हैं, पश्चिम बंगाल की राजधानी से, जहां ये पूरी घटना RG Kar मेडिकल कॉलेज में घटी। अब वहां पर Mamata Banerjee सड़कों पर उतरी हैं अपनी पार्टी के समर्थकों के साथ, अपने समर्थकों के साथ, और यहां पर उतर करके ये प्रदर्शन कर रही हैं। दूसरी तरफ आईएमए ने लगातार हड़ताल का ऐलान कर दिया है। कल सुबह 6 बजे से रविवार सुबह तक ये हड़ताल होने वाली है, 24 घंटे के लिए इंडियन मेडिकल एसोसिएशन ने ये बड़ा ऐलान किया है। तो एक तरफ देश भर में प्रदर्शन चल रहा है, डॉक्टर प्रदर्शन कर रहे हैं कि उनकी सेफ्टी सुनिश्चित की जाए, तो दूसरी तरफ पश्चिम बंगाल जहां ये घटना घटी वहां की राजधानी कोलकाता से ये तस्वीरें सामने आ रही हैं। तृणमूल कांग्रेस और पार्टी के साथ मुख्यमंत्री सड़कों पर उतरी है। दो तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं। ममता के खिलाफ BJP का प्रदर्शन जो कि पहले से तय था, 16 अगस्त को प्रदर्शन करेंगे शाम 4 बजे से, लेकिन उनके प्रदर्शन को किस तरीके से कुचला जा रहा है वो आप देख सकते हैं। और दूसरी तरफ पश्चिम बंगाल की राजधानी कोलकाता में Mamata Banerjee का ये मार्च देखने को मिल रहा है, जहां पर न्याय की मांग की जा रही है और फांसी की मांग भी की जा रही है। CBI हालांकि अब इस पूरे केस को टेक ओवर कर चुकी है। CBI ने पूछताछ भी शुरू कर दी है। 5 रेजिडेंट डॉक्टर से इस पूरे मामले में पूछताछ हो चुकी है। जो वर्तमान प्रिंसिपल है उन्हें भी कल पुलिस अपने साथ लेकर के गई थी और आज जो पूर्व प्रिंसिपल है संदीप घोष, उन्हें भी अपने साथ लेकर के गई है, डिटेन किया गया है। उन सबसे पूछताछ होगी कि आखिरकार पहले इस मामले में क्यों कोई भी प्रक्रिया का पालन नहीं किया गया था, उस वक्त किसी भी तरीके से ये चीजें सुनिश्चित क्यों नहीं की गई कि जो सबूत है वो मिटाए ना जा सके।
और कोलकाता रेप केस से जुड़ी एक और बड़ी खबर आपको बता दें और एक विस्फोटक खुलासा इस मामले में हुआ है। दरअसल पीड़िता के एक सहयोगी की संलिप्तता भी इस मामले में सामने आ रही है और सवाल इसलिए उठ रहे हैं ये कि इस पूरे मामले में कुछ छिपाने की कोशिश की जा रही है, क्योंकि अस्पताल स्टाफ पर कई आरोप लग रहे हैं और क्योंकि पीड़िता का जो सहयोगी है, अगर उसकी संलिप्तता की बात जो सामने आ रही है वो सच है और इसके सबूत मिलते हैं तो सीधे सीधे अस्पताल प्रशासन पर सवाल उठेंगे कि अस्पताल प्रशासन ने इस पूरे मामले में कई चीजें छिपाने की कोशिश की कि अस्पताल का स्टाफ या अस्पताल के लोगों पर उंगली ना उठे, इसीलिए इस मामले में चीजें छिपाने दबाने की कोशिश की गई। और जिस तरह से 15 अगस्त को यहां तोड़फोड़ हुई है, रात को 1 बजे बड़ी संख्या में लोग यहां पहुंचते हैं, तोड़फोड़ करते हैं, तो ऐसे में सवाल ये उठेगा ही कि अस्पताल प्रशासन की लापरवाही और अस्पताल प्रशासन के संज्ञान में पूरा मामला था, कौन कौन लोग हैं उनके बारे में भी अस्पताल प्रशासन जानता है, उनको बचाने और पूरे मामले को दबाने की कोशिश की गई पहले भी और अभी भी कई लोगों को बचाने की कोशिश की जा रही है। इसीलिए इस मामले में कोई भी कुछ बोलने को, खुलकर बोलने को तैयार नहीं है। मृतका के परिवार ने CBI टीम को यह जानकारी दी है और अगर इसके सबूत मिलते हैं तो आरजीके अस्पताल के डॉक्टर्स पर भी सवाल उठ रहे हैं, क्योंकि आरजीके के कुछ फिजिशियन और इंटर्न पर आरोप लगाया है पीड़िता के परिवार ने। Kolkata rape-murder केस में यह बड़ा और विस्फोटक खुलासा है जिसमें CBI अब तमाम सबूत खंगालेगी।
तो लगातार देखने को यह भी मिल रहा है कि देश भर में डॉक्टरों के द्वारा प्रदर्शन किए जा रहा है और अब ऐसे में निर्माण भवन के बाहर भी डॉक्टर पहुंचे हुए थे, जहां पर उन्होंने अपना प्रदर्शन किया है। हमारे सहयोगी गणेश की ग्राउंड रिपोर्ट आपको वहां से दिखाते हैं।
कलकत्ता में हुई घटना को लेकर डॉक्टरों का विरोध प्रदर्शन अब स्वास्थ्य मंत्रालय के बाहर पहुंच गया। इससे पहले दिल्ली के अलग अलग अस्पतालों में डॉक्टर विरोध प्रदर्शन कर रहे थे। इन डॉक्टरों के हाथ में जो पोस्टर बैनर है उसमें लिखा हुआ है no mercy for the rapist. इस तरीके से देखिए एक और पोस्टर लिखा है जिसमें लिखा है on duty female doctor raped by the murder RKG medical college. तमाम इन लोगों के हाथों जिस तरीके से अलग अलग पोस्टर बैनर है, इन्हीं डॉक्टरों से बात करते हुए जानते हैं क्या कुछ मांगे, क्योंकि लगातार पिछले कई दिनों से अलग अलग देश के अस्पतालों में प्रदर्शन कर रहे हैं।
हमारी मांगें बहुत बेसिक सी हैं। जो ब्रूटल गैंगरेप हुआ है, सबसे पहले तो हम उसके लिए जस्टिस चाहिए। दूसरी, सेंट्रल प्रोटेक्शन एक्ट जो कि डॉक्टर्स हेल्थ केयर वर्कर्स के लिए है, वो इमीडिएटली लाना चाहिए। अब बहुत हद पार हो गई है।
सरकार हमारी मांग जल्दी से जल्दी माने, जिससे कि हम लोग भी नहीं चाहते कि स्ट्राइक ज़्यादा हो। हम लोग बस अपनी मांगें पूरी करवाना चाहते हैं। जैसे मांगें पूरी हो जाएंगी, ये स्ट्राइक भी हम लोग इतनी जल्दी ख़त्म कर देंगे।
उम्मीद है जिस तरीके से CBI की जांच हो आदेश दिए गए हैं, जांच भी शुरू हो चुकी है, आप लोगों की मांग पूरी होगी।
उम्मीद तो बहुत ज़्यादा अभी नहीं हमें कोई, क्योंकि पहले ये पहला इंसिडेंट नहीं है, ये सिर्फ एक ऐसा इंसिडेंट है जिसने लोगों को जगाया है। डॉक्टर्स के ऊपर अटैक्स पहले भी हो चुके हैं, चाहे वो मेल हो चाहे वो फीमेल हो। ये एक जेंडर प्रीडिस्पोजिशन हम नहीं कर सकते, इसीलिए हम सेंट्रल प्रोटेक्शन एक्ट की मांग कर रहे हैं।
क्या कहेंगे जिस तरीके से आप लोग प्रदर्शन के लिए उतर पड़े हैं, आप लोगों की मांग क्या है? क्योंकि लगातार CBI की जांच के लिए कोशिश चल रही है, जांच भी हो रही है, अब आप स्वास्थ्य मंत्रालय के बाहर भी।
सर, जो इनिशियल पार्ट था, it started the momentum gained because of that death, that rape which happened of our co doctor. पर अभी जो पॉइंट आ गया है वो है सीपीए का, सेंट्रल प्रोटेक्शन एक्ट। बहुत नेसेसिटी है टाइम का। जब हम इस चीज़ के लिए लड़ रहे हैं तब भी ऑन गोइंग कंटिन्यूस असॉल्ट है डॉक्टर पे, तो अगर अभी भी नहीं लाएंगे तो कब लाएंगे?